हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 to 8 की activity sheet number 44 देखने वाले हैं, जो कि reading campaign द्वारा आपको दी गई है। डेट है 11 march 2022 और वर्कशीट का टॉपिक है एक भारत श्रेष्ठ भारत। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। Different languages are spoken in our country India. हमारे देश भारत में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं। This diversity is a unique feature of India. और यही डाइवर्सिटी, यही विविधता जो भारत की यूनिक फीचर है, ठीक है। जैसे हर हमारा जो देश है उसमें बहुत सारे स्टेट्स हैं, हर एक स्टेट्स की अलग भाषा है, हर एक हर एक स्टेट की अलग पहचान है, हर स्टेट का अलग नृत्य यानी डांस होता है, हर एक स्टेट स्टेट की अलग भाषा होती है, अलग कपड़े पहनते हैं और हर एक स्टेट का अलग भोजन होता है यानी खाना होता है। तो यही जो डाइवर्सिटी है ये यूनिक फीचर है इंडिया का। People speaking different languages live in a small town in India. The bar graph below shows the number of people speaking different languages in this city. तो यहाँ पर एक सिटी की बात की गई है जिस सिटी में डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग रहते हैं। तो यहाँ पर आपको एक बार ग्राफ दिखा रखा है जिसमें बताया है कि कितने लोग कौन सी लैंग्वेज स्पीक करते हैं यानी बोलते हैं। पीपल स्पीकिंग डिफरेंट लैंग्वेजेस, जो सिटी दे रखी है यहाँ पर, उस सिटी में जितने भी पीपल हैं जो कि डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलते हैं उनकी संख्या बता रखी है। तो यहाँ एक तरफ लैंग्वेजेस दे रखी हैं मराठी, पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश, तमिल और उर्दू, और एक तरफ लोगों की संख्या दे रखी है नंबर ऑफ पीपल, जैसे 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 और 8000। अब यहाँ पर देखिए किस तरीके से बताया गया है। मराठी की जो यहाँ लाइन ड्रॉ की गई है, इस लाइन में अगर आप देखोगे तो ये लाइन कहाँ तक जा रही है। अब यहाँ बीच बीच में भी इस तरीके से लाइन बना रखी है, जैसे आप देख पा रहे होगे ये सारी लाइंस है ना। तो ये वाली जो लाइन है, ये वाली, ये है 2000 के लिए, ओके। अब यहाँ पर मराठी की जो है, यहाँ पर मराठी का जो लाइन है वो 2000 वाली लाइन से आगे जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आधा आगे जा रहा है, ये जो बार ग्राफ बनाया गया है मराठी के लिए वो थोड़ा सा आगे जा रहा है, यानी 2000 से आधा आगे जा रहा है और यहाँ देखिए आधा बचा भी है। तो हम कह सकते हैं कि ये मराठी 2500 तक जा रही है, ठीक है। यहाँ पर 2500 तक की मराठी वाली लाइन जा रही है, तो हम बोल सकते हैं कि मराठी को 2500 लोग बोलते हैं। इस तरीके से पंजाबी, पंजाबी में अगर आप देखें तो ये लाइन जो है वो 4000 की है। अब पंजाबी जो है 4000 वाले लाइन से आगे जा रहा है, थोड़ा सा आधा आगे जा रहा है, तो हम बोल सकते हैं कि 4500, ठीक है, 4000 और 4500 लोग पंजाबी बोलते हैं, ठीक है। इसी तरीके से अब देखिए हिंदी, हिंदी वाली जो लाइन है वो अगर आप देखें 7000 वाली लाइन से आधा आगे जा रही है, तो यानी हम बोल सकते हैं कि 7500 लोग हिंदी बोलते हैं। इसी तरीके से अगर हम देखें इंग्लिश को, तो इंग्लिश जो लैंग्वेज है वो 6000 वाली लाइन तक ही है, यानी हम बोल सकते हैं कि 6000 लोग इंग्लिश बोलते हैं। 6000 लोग क्या बोलते हैं? इंग्लिश, क्योंकि ये जो है लाइन, ये वाली जो लाइन है वो 6000 के लिए है और ये इंग्लिश की लाइन भी इधर तक ही जा रही है, तो यानी 6000 लोग बोलते हैं इंग्लिश। तो इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि कितने लोग जो है कौन कौन से लैंग्वेजेस बोलते हैं। ऐसी तमिल, तमिल वाली जो लाइन है वो देखिए 2000 तक आ रही है, तो यानी हम बोल सकते हैं कि 2000 लोग तमिल बोलते हैं। इसी तरीके से उर्दू वाला जो यहाँ पर बना रखी है लाइन वो 3000 की लाइन से आधा आगे जा रही है, तो हम बोल सकते हैं कि 3500 लोग उर्दू का प्रयोग करते हैं। तो इस तरीके से हमने पता लगाया कि मराठी 2500 लोग बोलते हैं, पंजाबी 4500 लोग बोलते हैं, हिंदी 7500 लोग बोलते हैं, 7500, इंग्लिश 6000 यानी 6000 लोग बोलते हैं, तमिल 2000 यानी 2000 लोग बोलते हैं, उर्दू 3500 यानी 3500 लोग बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आगे देखिए, answer the following question on the basis of the bar graph. अभी जो बार ग्राफ आपको दिखा रखा है उसके आधार पर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उनके अब हम लोग आंसर देने वाले हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये जो बार ग्राफ है वो ओनली लैंग्वेजेस का ही नहीं, किसी भी चीज़ का बन सकता है। कितने, कौन से स्टेट में कितने लोग रहते हैं, जैसे यहाँ लैंग्वेजेस की जगह स्टेट्स होते हैं, जैसे महाराष्ट्र, पंजाब, ठीक है, दिल्ली, उसके बाद बहुत सारे ऐसे अलग-अलग स्टेट्स होते हैं यहाँ पर लिखे हुए, जयपुर वगैरह, राजस्थान, ठीक है, गुजरात, ये सारे मान लो यहाँ पर स्टेट्स लिखे होते हैं और यहाँ पर लिखे होते हैं नंबर ऑफ पीपल कि उस स्टेट में कितने लोग रहते हैं। तो इस तरीके से जो बार ग्राफ है वो किसी भी चीज़ को दर्शा सकता है। जैसे यहाँ पर ये भी हो सकता था कि कितने, अ, जो है, जैसे मा-, जैसे मान लो फूड, यहाँ पर अलग-अलग फूड लिखे होते हैं, ठीक है, जैसे छोले भटूरे और अलग-अलग टाइप के फूड यहाँ पर लिखे होते हैं और यहाँ पर लोगों की संख्या लिखी होती है कि कितने लोग इस फूड को खाना पसंद करते हैं। तो जो बार ग्राफ होता है वो किसी भी चीज़ को शो कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि यहाँ लैंग्वेजेस ही हों, ठीक है। तो अब यहाँ लैंग्वेजेस का बार चार्ट, अ, बार ग्राफ है, तो अब हम इसके आधार पर जो है क्वेश्चंस के आंसर देंगे। क्वेश्चन ए है which language is spoken the most, कौन सी लैंग्वेज सबसे ज़्यादा बोली जाती है। तो इस बार ग्राफ के अकॉर्डिंग हिंदी की जो लाइन है वो सबसे आगे तक जा रही है और सबसे बड़ी है और हिंदी को 7500 लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर हम बता सकते हैं कि हिंदी जो है वो एक ऐसी लैंग्वेज है इस बार ग्राफ में जो कि सबसे ज़्यादा बोली जाती है, तो हिंदी। बी है name the language which is least use, जो सबसे कम बोली जाती है वो लैंग्वेज आपको बतानी है। तो जो तमिल की लाइन है वो सबसे छोटी है और 2000, देखिए यहाँ 2500, 4500, 7500, 6000, 3500, जो 2000 है वो सबसे छोटी संख्या है। और तो यहाँ पर हम बता सकते हैं कि जो तमिल है वो सबसे कम लोग बोलते हैं, तमिल, इसका आंसर आप लिखोगे। फिर सी क्वेश्चन है find the total number of people speaking Marathi, Punjabi, Tamil and Urdu. अब यहाँ ऊपर आपको देखना है मराठी, पंजाबी, तमिल और उर्दू, ये सारे जो लैंग्वेजेस हैं उन्हें जितने भी लोग बोलते हैं उन सबकी कुल संख्या आपको बतानी है। तो आप 2500 plus 4500 plus 2000 plus 3500 इन सबको आप जोड़ लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितने कुल संख्या है मराठी, पंजाबी, तमिल और उर्दू बोलने वाले लोगों की। ठीक है, तो इन सबको आप ऐड करोगे 2500 plus 4500 plus 2000 plus 3500 is equal to 12,500। यानी हम बता सकते हैं कि 12,500 पीपल जो हैं मराठी, पंजाबी, तमिल और उर्दू बोलते हैं। क्वेश्चन डी है how many more people speak Hindi than English, यानी कितने ज़्यादा लोग हिंदी को बोलते हैं इंग्लिश से। तो इसके लिए आपसे पूछा गया है कि कितने ज़्यादा लोग बोलते हैं हिंदी इंग्लिश के मुकाबले। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन में माइनस करोगे। ठीक है, इसमें क्या करोगे आप, माइनस। हिंदी बोलने वाले लोगों की संख्या है 7500 और इंग्लिश बोलने वाले लोगों की संख्या है 6000। तो 7500 में से हम 6000 घटा देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितने अधिक लोग हिंदी बोलते हैं कंपेयर टू इंग्लिश। तो 1500 आंसर आ जाएगा। तो यानी 1500 more people speak Hindi than English. ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन ये है what is the total number of people in this city, यानी इस शहर में कितने लोग रहते हैं। तो इसके लिए आप लोग जितने भी लोग हैं यहाँ पर 2500, 4500, 7500, 6000, 2000 और 3500, इन सबको आप जोड़ लोगे तो आपको पता चलेगा कि कितने कुल मिलाकर लोग रहते हैं इन दिस सिटी। तो 2500 plus 4500 plus 7500 plus 6000 plus 2000 plus 3500 is equal to 26,000, यानी कुल मिलाकर इस शहर में 26,000 लोग रहते हैं। ठीक है, अब आगे आगे का क्वेश्चन नंबर एफ देखते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारे चैनल माइंड बूस्टिंग कंपटीशन पे एक नई स्टोरी अपलोड की गई है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो उस स्टोरी को सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एफ में बोला गया है collect the data from your classmates about their mother tongue, also represent the collected data in the form of bar graph. तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपके क्लास में जितने भी क्लासमेट्स हैं यानी कि जितने भी सहपाठी हैं उनकी जो मदर टंग है यानी मातृभाषा है वो आपको उनसे पूछनी है और इस तरीके से बार ग्राफ बनाना है। तो आप यहाँ क्या कर सकते हो कि जैसे हमने ये बार ग्राफ बनाया ऐसे ही आप बार ग्राफ बनाएंगे, अपने सारे क्लासमेट से पूछेंगे कि उनकी मदर टंग क्या है। ठीक है, यहाँ पर आप लैंग्वेजेस लिख दो, ठीक है, और इसी हिसाब से आप बना दो इस बार ग्राफ को। ठीक है, अब देखिए क्लास की अगर बात करें तो क्लास में 1000, 2000, 3000 इतने हज़ार स्टूडेंट तो होंगे नहीं, तो हम यहाँ लिख सकते हैं 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 इतने लगभग क्लास में स्टूडेंट हो सकते हैं। मैक्सिमम 80 तक स्टूडेंट्स हो सकते हैं, लेकिन 8000 स्टूडेंट नहीं हो सकते, एक क्लास की बात कर रहे हैं यहाँ पर हम। तो इसलिए आप नंबरिंग यहाँ पर चेंज कर दीजिएगा और बाकी सारी चीज़ आप सेम रखेंगे। ठीक है, और अपनी क्लास की सभी क्लासमेट से पूछकर ही आप ये लाइन ड्रॉ करेंगे। जैसे मान लीजिए मराठी जो है थर्टी लोग बोलते हैं तो आप मराठी की लाइन को इधर तक ले जाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करना है। चलिए मैं दिखा देती हूँ एग्जाम्पल के लिए कि आप कैसे कर सकते हो। जैसे देखिए ये इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर नंबर ऑफ क्लास में ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy और एट्टी। यहाँ पर सारी लैंग्वेजेस शो की गई हैं, मराठी, पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश, तमिल और उर्दू। और यहाँ पर क्लासमेट स्पीकिंग डिफरेंट लैंग्वेजेस, यानी कितने क्लासमेट कितनी लैंग्वेजेस बोलते हैं, डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलते हैं। तो जैसे मराठी को बोलते हैं ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स, पंजाबी को बोलते हैं फोर्टी फाइव स्टूडेंट्स, ठीक है, हिंदी के लिए seventy five students, English, English कितने स्टूडेंट्स बोलते हैं, सिक्सटी स्टूडेंट्स बोलते हैं। तो इस तरीके से आप बार ग्राफ ड्रॉ करोगे और ये पूरा आपका आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर एफ, ठीक है। तो ये हमारी आज की वर्कशीट थी जिसमें हमने समझा कि बार ग्राफ किसको बोला जाता है। बार ग्राफ इस तरीके को के चार्ट को बोला जाता है जिसमें हम शो करवा सकते हैं कोई भी चीज़, ठीक है, जैसे कितने लोग कितनी लैंग्वेजेस बोलते हैं, कितने लोग किस टाइप का खाना खाना पसंद करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप बार ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। और ये हमारी आज की वर्कशीट थी एंड आई होप इस वीडियो से आपको वर्कशीट करने में हेल्प मिली होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Meet you soon in the next video. Till then take care and bye bye.